चंद्रयान 2 से फिछली बार हमारा सिर्फ संपर्क तूटा था संकल्प नहीं और आखिरकार हमने कर दिखाया भारत रूस अमेरिका चीन को पीछे छोड़ कर चंद्रमा के दक्षनी धुरूपर सक्सेस्फुली लैंड करने वाला पहला देश बन गया है चंद्रमा 3 अपनी 40 दिनों की यात्रा पूरी करके चांद पर उत्रा है ये हम सभी भारतियों के लिए एक बड़े गर्व की बात है हिंदी में कहावत है ना कि चंदा मामा दूर के लेकिन आज हम कह सकते हैं कि चंदा मामा अपने घर के ये ख्षन भारत के लिए मुश्किलों के मासागर को पार करके जीत के चंद्रपत पर चलने का है आखिरकार हम अंतरिक्ष में नए भारत की नई उडान के साक्षी बनी गए साकिल से लेकर चांद तक का सफर आखिर हमने तैक कर ही लिया ये सिर्फ हमारे देश की ही जीत नहीं है बलकि दुनिया के सभी देशों की जीत है क्योंकि हम दुनिया को वन अर्थ, वन फैमिली, वन फ्यूचर के नजरिये से देखते हैं चंद्रमा 2 की असफलता से सीख लेकर भारत की स्पेस एजंसी इसरो के विज्यानिकों की मेहनत आज आखिरकार रंग लाई है चंद्रयां 3 की सफलता के लिए इसरो को मेरी और A2 फैमिली की तरफ से लख-लख बदाईया हों जै हिंद, जै भारत एक ऐसा इंसान जो ना तो कोई बड़ा बिजनसमेन है और ना ही कोई बड़ा करोड़ पती लेकिन इसके बावजूद भी वो रोज अपनी कमाई का 90 प्रतिशत हिस्सा दान कर देता है कौन है वो बंदा चलिए जानते हैं ये बड़ा दिलवाला है हरियाना के केथल में रहने वाले फकीर चंजी इनका नाम भली फकीर चंद है लेकिन दिल के बहुत बड़े अमीर है तरेपन साल के फकीर चंजी कबाड़ी का काम करते हुए एक दिन में 800 रुपे कमा लेते हैं जिसमें से 150 रुपे वो अपने खर्चे के लिए रखके बाकी के पैसे ये अलग-अलग सेवा के कामों में दान कर देते हैं आपको ये जानकर हैरानी होगी कि साधारन जीवन जीने वाले फकीर चंजी को विरासत में 11 लाक रुपे मिले थे और जब उनके भाईयों की मृत्यू हुई तो उनके भी 24 लाक रुपे फकीर चंजी कोई मिले थे लेकिन उन्होंने ये सारे पैसे अलग-अलग कामों में दान कर दिये उन्होंने अब तक 5 गरीब लड़कियों की शादी के लिए 5 लाक रुपे खाटू शाम जी मंदिर के शेड बनवाने के लिए 3,60,000 रुपे नील कंट मंदिर बनवाने के लिए 13,00,000 रुपे और जब फकीर चंजी से ये पूछा गया कि वो ऐसा क्यों करते हैं तो उन्होंने कहा कि मेरे आगे पीछे कोई नहीं है तो मैंने सोचा कि क्यू ना इन पैसों को अच्छे कामों में लगाया जा विकास ने बखूबी निभाया था चोटी सी उमर में जब उनके पिता की मृत्च्यू हो गई थी तो उस समय विकास ही विराट के साथ डटकर खड़े हुए थे साथ ही विकास मैनेजर के तोर पर विराट का करोडों का बिजनस भी संभालते हैं इसके लावा विकास खुद 1-8 रेस्टो चैन ब्रांड के मालिक हैं इसके साथ ही विकास प्रोपर्टी इंवेस्टमेंट भी करते हैं और उनकी 100 करोड से भी जादा की नेट वर्थ है क्या इसके पहले तक विकास कोली के बारे में आप जानते थे और अगर नहीं तो कुमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा जब मात्र 300 स्पार्टन्स जरेक्सिस की विशाल सेना के सामने लडने के लिए जा रहे थे तो रस्ते में आर्केडियन्स मिल गए आर्केडियन्स ने का कि हम भी तुम्हारे साथ लड़ना चाहते है पर मैं हैरान हूँ कि सिर्फ 300 सैनिक लेके तुम इतनी विशाल सेना से कैसे लड़ोगे तो स्पार्टन्स के मुख्या ने एक सवाल पूछा आर्केडियन्स की सेना से एक-एक करके उसने पूछा कि तुम्हारा पेशा क्या है तो आर्केडियन्स की सेना में से लोगों ने जवाब देना शुरू किया कि मैं मूर्तिकार हूँ, मैं शिल्पकार हूँ, मैं लोहार हूँ फिर स्पार्टन्स के मुख्या ने अपनी सेना से सवाल पूछा कि तुम्हारा पेशा क्या है तो उन सब ने जवाब दिया खून, खून, खून सबक ये है कि जंगे सैनिको से नहीं, होसलो से जीती जाती है